हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल नेचर विद ब्यूटी आज की वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे है मनाली लेहमार्ग परस्तित सूरश्ताल की वीडियो चलिए वीडियो को करते हैं शूरू सूरश्ताल मनाली लेहमार्ग परस्तित है सूरश्ताल समंदर तल से लगभग 49-44 मीटर की उचाई परस्तित एक ऐसी जील है जो विश्व की 21 भारत की तीसरी और हिमाचल परदेश की सबसे उचाई परस्तित उची जील है स्पीती गाटी मेस्तित सूरश्त जील का शाब्दिक अर्थ है सूर्य देपता की जील 12 लाचा दर्रे के ठीक नीचे इस तेजस्वी जील को देखने के लिए आपको जरूर जाना चाहिए यहो जगा प्रकरती प्रेमियों और फोटोग्राफरों के लिए स्वर्ख किसमान है इस जील को लेकर ऐसी मान्यता है कि यहां डुपकी लगाने से पापो का नाश होता है अगर आप मनाली से रहतांग पास से होकर सूरज ताल पहुशना चाहते है तो आपको 187 किलोमेटर का सफर तैक करना होगा मनाली से रोहतांग पास, रोहतांग पास से कोकसर, कोकसर से किलोंग, कोलोंग से जिपसा, जिपसा से लगभग 48 किलोमीटर की दूरी तैक करके आप सूरज़ताल पहुँचाते हैं अगर आप मनाली से रोहतांक अटल टेनल से होकर सूरज़ताल पहुशना चाते है तो आपको 142 किलोमीटर का सफर तै करना होगा अटल टेनल से केलोंग, केलोंग से जिस्पा, जिस्पा से लगबग आप 48 किलोमीटर की सफर तै करके सूरज़ताल पहुँच जाएंगे यहाजील बहुत से लोगों को अपनी ओर आकर्शित करती है इसलिए इस जील को अध्यात्मिक माना जाता है यहाजील जादा लोगप्रियो इसलिए भी है क्योंकि यहाज मनाली लेहमार के रस्ते में आती है जो ट्रैकिंग और बाइक ट्रिप के लिए वेहर लोगप्रियो है सूरश्टाल जील सहासी और अध्यात्मिक दोनों लोगों के लिए वेहर खास है तो फ्रेंस ये थी मनाली लेहमार पस्तित सूरश ताल की वीडियो इसी के साथ वीडियो को करते है स्माप तब तक टेक केर सी यू गाईज अगें